नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel Karamveer में। वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा ने जनवरी 2000 में 2020 में DLIS BLIS course में प्रवेश के लिए जो प्रैक्टिकल पेपर बाकी थे उनके परीक्षा की घोषणा कर दी। ये वर्गीकरण की जो परीक्षा है पुस्तकालय वर्गीकरण की DLIS 02 की, वो 20 जून से शुरू होगी। आज हम जो DLIS 02 का जो exam pattern क्या होगा उसके बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि अभी जो पेपर होगा ये दो घंटे का होगा। तो इससे पहले जो लॉकडाउन से पहले जो पेपर हुआ करते थे वो तीन घंटे के पेपर हुआ करते थे, और वर्तमान में ये किस तरह का ये पेपर होगा तो उस पैटर्न को लेकर हम बात करेंगे। जो चलिए पहले हम पेपर देख लें जो DLIS 02 दिसंबर 2019 का है। ये किसी भी ग्रुप का आप देख सकते हैं, ये दसवें ग्रुप का है। तो इसमें क्या होता था, वैसे आप जो नए स्टूडेंट उनको बता दें कि ये अब जब आप प्रैक्टिकल शिविर में जाते हो, जो चीज़ें सीखते हो वहाँ से, वो उनका आपको यहाँ पर प्रैक्टिकल चीज़ें करनी होती है, वो जो ये पेपर के अंदर ही करना होता है। तो इसकी निर्देश हम पढ़ लेते हैं। ये जो प्रश्न होता है तो जो प्रश्न के उत्तर है इसी पेपर के अंदर ही आपको देने होते हैं, और ये जो पेपर आप विद्यार्थी को नहीं दिया जाता है। दूसरा, ये जो पेपर में दो खंड होते हैं, पहली जो जो पुस्तकालय वर्गीकरण पद्धति है द्विबिंदुकरण, और दूसरी जो खंड ब में जो पद्धति होगी वो डीडीसी यानी दशमलव वर्गीकरण रहेगी। और इन दोनों पद्धतियों को हल करने के लिए तीसरा जो पॉइंट है द्विबिंदु वर्गीकरण का जो छठा संस्करण और डीडीसी यानी दशमलव वर्गीकरण का जो उन्नीसवां संस्करण जो आपके पाठ्यक्रम में है वो उपयोगार्थ उपलब्ध है। इसका मतलब ये हुआ कि आपके एग्जाम हॉल में ये किताबें आपके पास रहेगी, मौजूद रहेगी, वो इन्हीं को आप देखकर आप आंसर्स लिखेंगे। और जो इसमें जो द्विबिंदु वर्गीकरण जो किताब है ये काफ़ी सस्ती है, तीन सौ रुपये तक आपको मार्केट में मिल जाती है, आपको प्रैक्टिकल शिविर में बता दिया गया होगा। और जो डीडीसी है काफ़ी महंगी है, ये एग्जाम हॉल में यूनिवर्सिटी द्वारा उपलब्ध कराई जाती है और परीक्षा हॉल के परीक्षा ख़त्म होने के बाद ये आपसे वापस ले ली जाती है। तो कुछ जैसे रीजनल सेंटर जैसे कोटा है या जयपुर है, इसमें से यूनिवर्सिटी द्वारा भी विद्यार्थी को ये किताब उपलब्ध कराई जाती है जो द्विबिंदु किसी कारणवश वो विद्यार्थी लेकर नहीं नहीं लेकर आता है तो किसी कारणवश, लेकिन बाकी सभी रीजनल सेंटरों पर ये किताब विद्यार्थी को जो द्विबिंदु वर्गीकरण है प्रत्येक विद्यार्थी को लेकर जाना अनिवार्य है। और दूसरी बात ये जो द्विबिंदु वर्गीकरण प्रत्येक जो विद्यार्थी है जो DLIS या BLIS वर्गीकरण जो का जो कोर्स का है उसको लेना अनिवार्य है, सीखने के लिए, पढ़ने के लिए, समझने के लिए, हल करने के लिए। अब इसमें जो पहला सेक्शन ये जो खंड है ये द्विबिंदु वर्गीकरण जो का है, कॉलन क्लासिफिकेशन का है। तो इसमें पहले क्या होता था कि जो पहला ये प्रश्न है इसमें से आपको किन्हीं पांच शीर्षकों को वर्गीकृत कीजिए, यानी पांच टाइटल होंगे, उसका आपको जो कृत्रिम वर्गांक है वो किताब कॉलन क्लासिफिकेशन को देख के बनाना है। और ये प्रत्येक प्रश्न दो अंक का रहता था और ये टोटल दस अंक का जो एक सवाल रहता था। इस तरीके ये सात सवाल, सात में से आपको कोई पांच करने होते थे जो आपको अच्छे आ रहे हो। दूसरा जो प्रश्न जो द्विबिंदुकरण का होता था इसमें आपको कोई भी पांच सवाल करने होते थे, कुल आपके सात सवाल होते थे और ये पांचों सवालों के आपको साढ़े सत्रह अंक मिलते थे।
उसी का जो तीसरा प्रश्न होता था तो ये थोड़ा बड़ा और जटिल सवाल थोड़े से, जिसमें पाँच सवाल आपको करने थे और साढ़े बाईस अंक का ये पेपर जो प्रश्न होता था पाँच सवालों के साढ़े बाईस। तो ठीक सेम टू सेम आपके जो डीडीसी है बुक, उसके भी इसी तरीके से ये सवाल हैं। अब डीडीसी बुक से पहला जो सवाल था इसमें से आपको पाँच करने प्रत्येक जो प्रश्न है वो दो अंक का था, आपके कुल दस अंक। और दूसरा जो सवाल है इसमें से भी आपको सात में से पाँच करने थे और ये पाँच सवाल आपके साढ़े सत्रह अंक के होते थे। और तीसरे सवाल में भी आपके सात में से आपको पाँच सवाल करने होते थे और साढ़े बाईस अंक का होता था। इस तरीके से हंड्रेड नंबर का ये पूर्णांक हो जाता था। इस तरीके से ये पेपर हुआ करता था। लेकिन अभी जो लॉकडाउन के बाद जो पैटर्न है वो चेंज कर दिया गया है। इस पैटर्न में क्या किया है, किस तरीके से आपको सवाल आएंगे, कितने आएंगे, मतलब कहने का मतलब वही हम देखेंगे। जैसे जो सेक्शन अ और सेक्शन ब, अभी हमने देखा सेक्शन अ में जो द्विबिंदु वर्गीकरण के जो सवाल होते थे, अब जैसे प्रश्न संख्या एक में से आपको सात में से कोई तीन करने, पहले कितने करने होते थे, पाँच करने होते थे। और उस प्रत्येक प्रश्न अभी जो तीन अंक का रहेगा तो ये पंद्रह अंक का आपको अंक मिलेंगे, पहले दस मिला करते थे। और दूसरा जो सवाल है इसमें सात में से कोई आपको तीन करने, पहले कितने करने होते थे, पाँच करने, अब आपको कोई सिर्फ तीन, इनमें से तीन ही सवाल करने, दो में, दो वाले में सात में से, तो वो आपके प्रत्येक प्रश्न पाँच अंक का, इसलिए ये पंद्रह अंक का है, वो जो पुराने पैटर्न में साढ़े सत्रह सत्रह अंक का हुआ करता था। तीसरे जो थोड़े बड़े जटिल सवाल होते थे वो सात में से भी पहले आपको पाँच करने होते थे, लेकिन अब चार करने हैं, एक प्रश्न आपके पाँच अंक का रहेगा और ये बीस। तो ये आपकी जो पहला जो सेक्शन है द्विबिंदु वर्गीकरण वो पचास अंक का, ठीक सेम टू सेम डीडीसी का भी यही रहेगा। जो पहला जो प्रश्न है वो सात में से आपको तीन करने हैं, दूसरे में से सात में से आपको कोई तीन करने और तीसरे सात में से आपको कोई चार करने हैं। तो इसी तरीके से कोलन के भी पचास अंक और डीडीसी के भी पचास अंक। आपका जो पेपर है ठीक इसी तरीका ही आएगा, बस फ़र्क ये रहेगा कि आपको सवाल कम करने हैं। तो अच्छी बात है कि आप इतने जो सात में से आपको तीन करने पड़ रहे या लास्ट सवाल में चार करने पड़े, तो आप अच्छी तैयारी करके जाएं, बढ़िया तैयारी करके जाएं। अच्छे अंक लाने के लिए आपका सुनहरा मौका है। पहले पाँच करने पड़ते थे, अब आपको तीन ही जो अच्छे सवाल है, छोटे छोटे बढ़िया सवाल जो अच्छे से आ रहे आप कर सकते हो। तो कुल मिला के इस बार पैटर्न अच्छा है, आप अच्छी मेहनत करें, अच्छे अंक आप हासिल करें। और पुस्तकालय वर्गीकरण को लेकर और सूचीकरण को लेकर मैंने काफ़ी सारे वीडियोस भी बना दिए, आप चैनल में जाकर प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आपको ये पता होना चाहिए कि आपके syllabus में क्या है। कई लड़के ये बोलते हैं DLIS zero two के बनाओ, जीरो थ्री के बनाओ, सारे मैंने टॉपिक बार बना दिए, लेकिन आपको ये पता नहीं कि आपके syllabus में है ही क्या। तो इस तरीके से मैंने ये वीडियो बनाया। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल पर क्लिक कर दें। जैसे मैं इस तरह का महत्वपूर्ण वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिस आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।